हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मध्य प्रदेश पटवारी 2023 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आए हैं और आज 18 अप्रैल 2nd shift का एनालिसिस हम कवर करने वाले हैं। इससे पहले 1st shift का हम आपको कवर करवा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आपको यहाँ पर प्लेलिस्ट दे देंगे, जाकर क्लिक करके आप देख सकते हैं। क्लियर है? फाइनली स्टार्ट करते हैं गाइस। देखिए, इस वीडियो की पीडीएफ के लिए एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये स्टेप फॉलो करेंगे, आसानी से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आपको बता दिया है, अगर आप चाहते हैं कि स्पेशली पटवारी की टेस्ट सीरीज से आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए एग्जाम से पहले, तो आप इस टेस्ट सीरीज को एनरोल नहीं किया कर लीजिएगा, काफी अच्छा स्पेशल ऑफर इस पर चल रहा है। क्लियर है गाइस? सभी ऑटो सब्जेक्ट के क्वेश्चन हम कवर करने वाले हैं, सो इस वीडियो को पूरा जरूर से देखिएगा। क्लियर है? अगर आगे आने वाले दिनों में कभी आपका एग्जाम है तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर सेंड करें। आज भी काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चन हमें सेंड करे हैं, काफ़ी सारे लोगों के द्वारा क्वेश्चन मिले हैं हमें, तो उन्हें पहले तो हम बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे ताकि उन्हें हमें क्वेश्चन सेंड किए हैं और हम इसीलिए आपको एग्जैक्ट एनालिसिस प्रोवाइड कर पा रहे हैं आज का। अगर वो नहीं करते तो शायद ये वीडियो आपको नहीं मिल पाता, इसलिए आपको हम बता रहे हैं अगर आपका एग्जाम है तो आप हमें इन नंबर पर क्वेश्चन जरूर सेंड करें ताकि हम एज it is आपको एनालिसिस प्रोवाइड कर पाए। जितना भी क्वेश्चंस पता हो, एटलीस्ट आपको अगर एक क्वेश्चन पता है तो एक क्वेश्चन ही आप हमें सेंड कर सकते हैं या बता सकते हैं। क्लियर है? तो आप हमें इन नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एग्जाम देने के बाद में। इन नंबर को आप सेव करके रखिएगा। फाइनली स्टार्ट करते हैं। और अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखें ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। देखिए, जीके के पहले कवर करेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा निकल कर आ रहे हैं, भीमबेटका की गुफाएं किस पहाड़ी क्षेत्र में आती है या कहां पर स्थित है, किस पहाड़ी में स्थित है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है। भीमबेटका जो शिलाश्रय है ये मध्य प्रदेश के किस जिले में है? ये रायसेन जिले में है। देखिए, सुबह वाली जो वीडियो थी उसमें हमने सांची वाला आपको गलती से विदिशा बता दिया था, हमें पता है ये रायसेन में है आपका, रायसेन में सांची जो है ये रायसेन में है, ना कि विदिशा में। और वो गलती से हो सकता है विदिशा हमने बोल दिया हो, हमें पता तो नहीं है, बट कमेंट उसके नीचे हमें मिला था एक, तो उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। बाई मिस्टेक कभी कभी ये मुंह से निकल जाता है, बट आगे से हम थोड़ी सी चीज़ें सोच समझ कर बात करेंगे, तो आप इसमें थोड़ा सा याद रखिएगा। आप सभी को वैसे पता है, बट हमने क्लियरिफिकेशन के लिए थोड़ा सा बता दिया है कि ये चीज़ें गलती से हुई है, जानबूझकर हमने नहीं किया है। भीमबेटका का शिलाश्रय मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में देखने को मिलता है। क्लियर है? और ये अब्दुल्लागंज शहर के पास रातापानी वन्यजीव अभ्यारण्य विंध्य श्रेणी के दक्षिणी किनारे के अंदर स्थित है। तो याद रखिएगा ये कहाँ पर है शिलाश्रय, ये आपका रायसेन में है। और विंध्य की जो पहाड़ियाँ हैं इनके निचले छोर पर ये देखने को मिलता है भीमबेटका की गुफाएं। तो क्वेश्चन इस तरह से ही पूछा गया था कि भीमबेटका की जो गुफाएं हैं ये किस पहाड़ी क्षेत्र के अंतर्गत आती है या किस पहाड़ी क्षेत्र में स्थित है, इस तरह से जो भी पूछा हो विंध्य विंध्याचल पहाड़ियां आपका करेक्ट आंसर रहेगा।
और जो भीमबेटका की गुफाएं हैं मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में, इसे 2003 में यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल भी घोषित किया गया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, एक हज़ार आठवीं भारतीय विज्ञान, माफ कीजिएगा, एक सौ आठवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की अध्यक्षता किसने की? तो 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की जो अध्यक्षता की गई ये डॉक्टर विजय लक्ष्मी सक्सेना ने की है। डॉक्टर विजय लक्ष्मी सक्सेना इनका नाम है और प्रधानमंत्री ने इसका उद्घाटन किया। क्लियर है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 3 जनवरी 2023 को 108वीं विज्ञान कांग्रेस जो थी इसका उद्घाटन किया। भारतीय विज्ञान कांग्रेस आईएससी का पिछला संस्करण जनवरी 2020 में बंगलोर में हुआ था, बेंगलोर में। क्लियर है? और इसका पहला जो संस्करण हुआ ये 1914 में आयोजित किया गया था। 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस सत्र में आदिवासी विज्ञान कांग्रेस भी शामिल किया गया, जो आदिवासी महिलाओं के सशक्तिकरण पर ध्यान केंद्रित करती है। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन अगला निकल कर आ रहा है, बिहार में अठारह सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो बिहार में अठारह सत्तावन के विद्रोह का जो नेतृत्व किया था ये कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। कुंवर सिंह ने बिहार में अठारह सत्तावन के भारतीय विद्रोह का नेतृत्व किया था। और कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल के विद्रोह हमने दे दिए आपको। देखिए, विद्रोह का स्थान, भारतीय नेता और ब्रिटिश अधिकारी जिन्होंने इस विद्रोह को दबाया है उनको तीनों को आपको यहाँ पर मिल चुका है। तो दिल्ली में अठारह सत्तावन की क्रांति का जो नेतृत्व किया था यह बहादुर सिंह द्वितीय ने किया था, बहादुर शाह द्वितीय ने। और इसको किसने दबाया था? जॉन निकोलसन ने। लखनऊ में जो अठारह सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था ये बेगम हजरत महल ने किया था, जिसको हेनरी लॉरेंस ने दबाया था। क्लियर है? इसके अलावा कानपुर में कानपुर में नाना साहब ने किया था, सर कोलिन कैम्पबेल के द्वारा इस विद्रोह को दबा दिया गया था। नेक्स्ट, झांसी और ग्वालियर में अठारह सत्तावन की क्रांति का विद्रोह जो हुआ था नेतृत्व, इसका जो नेतृत्व किया था अठारह सत्तावन क्रांति का झांसी में लक्ष्मीबाई और ग्वालियर में तात्या टोपे ने किया था। और इसको किसने दबाया था? सर ह्यूज रोग ने, रोज इनका नाम है, जनरल ह्यूग रोज। क्लियर है? तो इनके द्वारा इस विद्रोह को दबा दिया गया था। बरेली में इसका जो नेतृत्व किया था खान बहादुर खान ने किया था, सर कोलिन कैम्पबेल ने दबा दिया था। इलाहाबाद और बनारस में मौलवी लियाकत अली खान ने किया था नेतृत्व, कर्नल ऑन्सेल ने दबाया था इसको। और बिहार में जो किया था ये कुंवर सिंह ने किया था, जिसके बारे में आपका क्वेश्चन बना है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार की रचनाओं में किस रस की प्रधानता है? तो बिहार, माफ कीजिएगा, बिहारी की रचनाओं में किस रन की रच, यहाँ पर क्वेश्चन सिंपल बना है आपका कि बिहारी की रचनाओं में किस रस की प्रधानता है। सही जवाब रहेगा श्रृंगार रस। कवि बिहारी लाल, इनको पहले पहले बेसिकली पूरा नाम है इनका बिहारी लाल, कवि बिहारी लाल के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो बिहारी लाल की रचनाओं में श्रृंगार रस की प्रधानता है, श्रृंगार रस के कवि ये हैं। बिहारी जी रीतिकाल के कवि हैं और उस समय उन्होंने श्रृंगार रस से भरी हुई रचनाएं लिखी थी। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, धर्मनिरपेक्ष शब्द को किस संविधान संशोधन के द्वारा भारत के संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था? तो ये बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के तहत जोड़ा गया। धर्मनिरपेक्ष शब्द जो जोड़ा गया ये जोड़ा गया बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के तहत। क्लियर है? धर्मनिरपेक्ष शब्द उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के माध्यम से भारत के संविधान की प्रस्तावना में डाला गया। धर्मनिरपेक्ष शब्द का अर्थ है धर्म से अलग होना या कोई धार्मिक आधार नहीं होना, धर्मनिरपेक्षता। और धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है धर्म को जीवन के राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक पहलुओं से अलग करना। धर्म को विशुद्ध रूप से व्यक्तिगत मामला माना जाता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन बनाए, हाल ही में ब्लू फ्लैग प्रमाणन कितने तटीय क्षेत्रों को मिला है भारत के? तो ये बारह तटीय क्षेत्रों को मिला है। भारत में अब बारह ब्लू फ्लैग समुद्र तट हैं। दुनिया के सबसे स्वच्छ समुद्र तटों को ये दिया जाता है। ब्लू फ्लैग समुद्र तट का जो खिताब है, प्रमाणन है, ये दुनिया के सबसे स्वच्छ समुद्र तटों को दिया जाता है। तो भारत में इस तरह के बारह समुद्र तट है जो कि सबसे स्वच्छ है, याद रखिएगा। और यहाँ इको लेब लवल्यू है ना, लवलू बीच समाज को गौरवान्वित और पर्यटन को आकर्षित करते हैं। ब्लू फ्लैग कार्यक्रम मूल रूप से फ्रांस में उन्नीस सौ पचासी में शुरू हुआ था और ये एक सर्टिफिकेशन है जो समुद्र तट, मरीन या स्थायी नौका विहार पर्यटन ऑपरेट को दिया जाता है, ऑपरेटर को दिया जाता है। यह एक इको लेबल के रूप में भी कार्य करता है। अगला क्वेश्चन बनाए, बिहारी जी की रचना कौन सी है? तो बिहारी सतसई इनकी एकमात्र रचना है, मुक्तव्य काव्य है काव्य है। इसमें एक सात सौ उन्नीस दोहे संकलित है। बिहारी सतसई श्रृंगार रस की अत्यंत प्रसिद्ध और अनूठी कृति है। तो बिहार से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं जो कि हमें बताए हैं, हमने आपको सीधे सीधे बताया है कि दो क्वेश्चन यहाँ से बने हैं। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है, झेलम नदी के किनारे बसा नगर कौन सा है या फिर श्रीनगर कौन सी नदी के किनारे बसा है? तो झेलम नदी या फिर झेलम नदी के किनारे बसा नगर श्रीनगर। क्लियर है? अगला पॉइंट की बात करें, झेलम नदी सिंधु नदी का एक सहायक नदी है। झेलम नदी की उत्पत्ति पीर पंजाल के तल पर बेरीनाग बिंदु से हुई है। झेलम नदी को प्राचीन यूनानियों के हाई हाइड स्पेस के रूप में जाना जाता है। श्रीनगर शहर झेलम नदी के तट पर स्थित है। किशन गंगा जल विद्युत परियोजना इसी नदी पर स्थित है। अगला क्वेश्चन बना है, अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार, है ना, अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो वन्य जीव संरक्षण के लिए दिया जाता है ये अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार लोगों को वन्यजीवों की रक्षा के लिए उनके साहस और समर्पण के लिए दिया जाता है। सत्रह सौ इकतीस में राजस्थान के जोधपुर के राजा ने एक अपने एक मंत्री को नया महल बनवाने के लिए लकड़ी की व्यवस्था करने के लिए बेसिकली कहा था, तो देख लीजिएगा काफ़ी अच्छे इंपॉर्टेंट लेवल की जेके और यहाँ से पर्यटन पुरस्कार से रिलेटेड क्वेश्चंस लगातार बन रहे हैं, इस टॉपिक को आप नज़रअंदाज बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है किस अवार्ड को ग्रीन ऑस्कर के नाम से जाना जाता है? तो विटली अवार्ड्स को, विटली अवार्ड्स को जाना जाता है ग्रीन ऑस्कर के नाम से। विटली अवार्ड्स को ग्रीन ऑस्कर के नाम से जाना जाता है। यह अवार्ड जानवरों और पक्षियों के संरक्षण के क्षेत्र में काम करने पर दिया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना को किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संशोधित किया गया था? तो बयालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत इसको संशोधित किया गया था। या तो क्वेश्चन हमने पहले जो बताया है वही होगा या फिर दो क्वेश्चन इससे पूछे गए हैं, तो आप याद रखिएगा दो हमें अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस मिले जो कि हमने आपको बता दिए हैं। अगला क्वेश्चन बनाए, निम्न में से कौन सा सही है, इस तरह से कथन आपको दे रखे थे। देखिए ये कथन ए और बी, इसके अलावा दो और दे रखे थे जो कि याद नहीं रहे हैं, तो दो और दे रखे थे सा और दा, तो इनमें से बताना था चारों में से कि कौन सा सही है। क्लियर है, इस तरह के क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, निर्यात के लिए कौन जिम्मेदार होता है? तो निर्यात नियंत्रण प्रबंधक जिम्मेदार होता है निर्यात के लिए। नई नियुक्तियों से, न्यू अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन बने और कोई सी न्यू कमेटी गठित हुई है उससे भी क्वेश्चन पूछा गया था जो कि हमें नहीं मिल पाया है। टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन जीके के पूछे गए थे आज की फर्स्ट Second Shift में। क्लियर है, तो यहाँ पर जितना भी हमें मिला है सारा का सारा आपको बताने की कोशिश की और काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चंस मिल चुके हैं। क्लियर है, आइए साइंस को कवर करते हैं। यह हमारी पटवारी की टेस्ट सीरीज है, जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की, सब इंस्पेक्टर की। इन पर अगर डेमो चेकआउट नहीं किया है तो डेमो एटलीस्ट आप एक बार जरूर से चेकआउट करें, क्योंकि डेमो चेकआउट करेंगे तभी आपको कंटेंट का पता चल पाएगा कितना एडवांस कंटेंट है। नए पैटर्न पूरा का पूरा इसमें आपको दिया जा रहा है और नई जो आपकी पटवारी में क्वेश्चंस बने हैं सारा का सारा इसमें आपको अपडेट कराया जाएगा, तो आप इनरोल कर लीजिएगा टेस्ट सीरीज को अगर नहीं किया है तो बेस्ट टाइम आपके लिए है। इसके अलावा और भी कोर्सेज है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके कंप्लीट डिटेल यहाँ पर आपको मिल पाएगी। साइंस का पहला क्वेश्चन बना है, छुआछूत की बीमारी कैसे फैलती है? तो एक दूसरे को छूने, एक दूसरे के इस्तेमाल की गई चीज़ों का उपयोग ला, में लाने से छुआछूत की जो बीमारी है फैलती है। कास्टिक सोडा का सूत्र क्या है? N A O H sodium hydroxide इसको बोला जाता है। खाने का सोडा का सूत्र N A H C O three होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट इसको बोला जाता है। जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो सी ए एस ओ फोर है ना, C A S O four two H two O, ये जिप्सम का रासायनिक सूत्र है। बीमारी से क्वेश्चन पूछा गया है, रासायनिक सूत्र से अभी बताया है, तीन चार क्वेश्चन पूछे गए थे। और संक्रामक रोग, संक्रामक रोग कौन सा है? तो मलेरिया, टाइफाइड, चेचक, इन्फ्लुएंजा इत्यादि जो है ये संक्रामक रोग के उदाहरण हैं। कंप्यूटर में बात करें, सी डबल एस का पूरा नाम पूछा तो इसका जो पूरा नाम है एक स्टैंडिंग है ना, स्टाइल सीट से बेसिकली इसको बोला जाता है। तो ये ऑप्शन में आपको दे रखा था। ए एल यू का पूरा नाम अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट, इसको लॉजिकल यूनिट ये है इसका पूरा नाम। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्ड डिस्क कितने भागों में विभाजित होती है? चार भागों में बटी होती है। एम एस वर्ड 2007 से क्वेश्चन बना है आपका, लेन से क्वेश्चन पूछा गया। ओ एस आई मॉडल में कितने लेयर होते हैं? तो सात लेयर होते हैं। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। मैनेजमेंट में संगठन से क्वेश्चन बने हैं, विपणन से, निर्देशन से, नियंत्रण से और प्रबंध से। इसके अलावा और भी टॉपिक्स आपके एग्जाम में क्वेश्चन बने हैं। बात करें इंग्लिश में तो एरर से क्वेश्चन बने, मिस स्पेल्ट आपकी आई थी और सेंटेंस करेक्शन है ना। इसके अलावा यहाँ पर पैराजम्बल से क्वेश्चंस बने, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच से, एक्टिव पैसिव वॉइस से और आइटम से, इन सभी टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं। मैथ्स में समय कार्य से क्वेश्चन बने, परसेंटेज से, अनुपात से क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्लियर है। इसके अलावा मिश्रण से भी क्वेश्चन देखने को मिले। रेलगाड़ी आई है आपकी, चाल दूरी से क्वेश्चन बने हैं, औसत से बने हैं, नावधारा से बने हैं, क्षेत्र मिति से क्वेश्चन बने हैं, लाभ हानि से। इसके अलावा एस आई सी आई, सरलीकरण, सभी टॉपिक्स आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। बात करें अगर हम रीजनिंग में तो कथन निष्कर्ष से क्वेश्चन बने हैं, कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन पूछे गए, नंबर सीरीज से, इसके अलावा अल्फाबेट सीरीज से क्वेश्चन बने, मिसिंग नंबर से क्वेश्चन पूछे गए, आकृति, रक्त संबंध, पाँच से कैलेंडर, इन सभी टॉपिक्स आपके एग्जाम में क्वेश्चन डेली वाइज बन रहे हैं। क्लियर है। इस वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। ये कुछ ऑनलाइन कोर्सेज है जो कि ऑलरेडी आपको बता चुके हैं, आप देख बार डे, डेमो जरूर से इसका चेकआउट करिएगा। डेमो चेकआउट करेंगे काफ़ी ज़्यादा हेल्प आपको मिल पाएगी इनके बारे में जानकारी कलेक्ट करने में। क्लियर है। और ये अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो के पीडीएफ मिले आपको तो टेलीग्राम को जो है ना एप्लीकेशन को ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चैनल को शेयर कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखें ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। क्लियर है। मिलते हैं हमारे कल के 1st shift के एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।